Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पुलिस विभाग में 5381 नए पदों को शासन ने दी मंजूरी। शासन ने पुलिस विभाग की विभिन्न इकाइयों में 5381 नए पदों को मंजूरी दी। इसमें राजपत्रित श्रेणी के 86 व अराजपत्रित श्रेणी के पाँच हजार दो सौ पचानवे पद शामिल हैं। ये पद cyber crime, forensic science, social media, STF व एटीएस आदि के लिए हैं। ये जानकारी अपर मुख्य सचिव गृह अवनीश कुमार अवस्थी ने दी। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर पुलिस बल में जरूरत के मुताबिक जनशक्ति की उपलब्धता के लिए नए पदों को मंजूरी दी गई। इसका असर प्रदेश की कानून व्यवस्था को और अधिक चुस्त दुरुस्त बनाने और अपराधों पर प्रभावी नियंत्रण पर भी पड़ेगा। Kanpur PGI में 774 पदों पर होंगी भर्तियां, सरकार ने मंजूर किया प्रस्ताव। नई सरकार ने एक्शन शुरू कर दिया है। बीते साल से लटके प्रस्ताव को शासन ने मंजूर करते हुए Ganesh Shankar Vidyarthi memorial medical college super speciality PGI में 774 पदों पर भर्तियों की अनुमति दी है। नेशनल मेडिकल कमीशन की मंजूरी के बाद डीजीएमई कार्यालय ने पहले चरण में संघ लोक सेवा आयोग को 88 डीएम और एमसीएच डॉक्टर्स को भर्ती करने का प्रस्ताव दिया। माना जा रहा है कि एक महीने में भर्तियां शुरू हो जाएंगी। प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत मेडिकल कॉलेज के हैलट अस्पताल में पीजीआई का निर्माण पूरा हो चुका है। Lucknow में ऑटो टेम्पो से चलने वाले लोगों की ढीली होगी जेब, इतना बढ़ेगा किराया। सीएनजी यानी कंप्रेस नेचुरल गैस के दामों में बढ़ोतरी के चलते ऑटो टेम्पो का किराया दो रुपये प्रति स्टॉपेज बढ़ाने की तैयारी है। इस सिलसिले में टेम्पो टैक्सी महासंघ की ओर से शुक्रवार को राजाजीपुरम में टेम्पो मालिकों की बैठक बुलाई गई, जिसमें सीएनजी की कीमत अस्सी रुपए प्रति किलो के पार पहुंचने पर दो रुपए प्रति स्टॉपेज टेम्पो का किराया बढ़ाने का प्रस्ताव पर सहमति बनी। महासंघ के वरिष्ठ उपाध्यक्ष राजेश राज ने बताया कि किराया बढ़ाने के संबंध में एक प्रस्ताव सोमवार को एसटीए सचिव से मिलकर सौंपेंगे। उन्होंने बताया कि वर्ष 2016 में अंतिम बार टेम्पो का किराया एसटीएफ की कमेटी ने तय किया था। April में इस डेट से मिलेगा गेहूं, चना, तेल और नमक। प्रधानमंत्री गरीब अन्न कल्याण योजना के तहत दो से शुरू हुआ और 10 April तक अनाज बांटा जाएगा। राशन कार्ड धारकों को पोर्टेबिलिटी के तहत राशन प्राप्त करने की सुविधा रहेगी और पोर्टेबिलिटी चालान जारी करने की सुविधा छह व सात April को उपलब्ध रहेगी। इस संबंध में प्रदेश के खाद्य आयुक्त सौरभ बाबू ने जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। इसमें अंत्योदय और पात्र गृहस्थी राशन कार्डों से संबद्ध यूनिट्स पर पांच किलो खाद्यान्न का निःशुल्क वितरण कराया जाएगा। अपर खाद्य आयुक्त अनिल कुमार दुबे ने जानकारी दी है कि 10 April को आधार प्रमाणीकरण के माध्यम से खाद्यान्न प्राप्त न कर सकने वाले उपभोक्ताओं को मोबाइल ओटीपी वेरिफिकेशन के माध्यम से वितरण किया जाएगा।
Lucknow काठगोदाम समेत कई ट्रेन बारह April से रहेंगी निरस्त, यात्रियों की बढ़ेंगी मुश्किलें। मुरादाबाद रेल मंडल के अंतर्गत सीतापुर रोजा रेलखंड पर लाइन दोहरीकरण के चलते नॉन इंटरलॉकिंग का काम होगा। इस वजह से मुरादाबाद रूट के Lucknow काठगोदाम समेत कई ट्रेन बारह April से निरस्त रहेंगी। वहीं सीतापुर होकर चलने वाली मुरादाबाद मंडल की नौ ट्रेन Lucknow के रास्ते आवागमन करेंगी। ट्रेन नंबर दो दो चार पाँच तीन Lucknow junction Meerut Rajyarani express दो से ग्यारह April तक और दो दो चार पाँच चार मेरठ Lucknow जंक्शन राज्यरानी एक्सप्रेस का संचालन तीन से बारह April तक निरस्त रहेगा। yogi सरकार ने पांच साल में बीस हजार करोड़ से अधिक की सरकारी खरीद कर बनाया रिकॉर्ड। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ के भ्रष्टाचार को लेकर जीरो टॉलरेंस की नीति रंग ला रही है। प्रदेश में सरकारी विभागों ने जेम पोर्टल के माध्यम से पिछले पांच सालों में बीस हजार छह सौ बयालीस करोड़ से अधिक की खरीद कर देश में पहले नंबर पर रहने का रिकॉर्ड कायम किया। पिछले वित्तीय वर्ष में रिकॉर्ड ग्यारह हजार दो सौ अट्ठाईस करोड़ की खरीद की गई, जो पिछले वर्ष की तुलना में एक सौ तैंतालीस फीसदी ज्यादा है। इसमें साठ फीसदी खरीदारी प्रदेश की एमएसएमई से हुई है। सोनभद्र में मिला चौदह मिलियन वर्ष पुराना फॉसिल्स, वैज्ञानिकों ने सौ टन यूरेनियम मिलने की जताई संभावना। uttar pradesh के सोनभद्र जिले में चौदह वर्ष पुराना फॉसिल्स पाया गया। जिले में फॉसिल्स पार्क है, जहां करीब बाईस वर्ष पहले इसका भंडार मिलने के संकेत मिले थे। इसके बाद कई अलग अलग स्थानों पर सर्वे में वैज्ञानिकों ने यूरेनियम पाए जाने की संभावना जताई। इस फॉसिल्स पार्क में लगभग डेढ़ वर्ष पुराने जीवाश्म हैं। इसी पार्क में वैज्ञानिकों को यूरेनियम का भंडार मिलने की उम्मीदें हैं। इसके लिए वो कई वर्षों से यूरेनियम पर शोध कर रहे हैं। वैज्ञानिकों ने सोनभद्र की कुदरी पहाड़ी पर भी यूरेनियम पाए जाने की संभावना जताई। इसके लिए पहाड़ी पर तीन खुदाई भी करवाई जा चुकी हैं। महिला अपराध पर नियंत्रण के लिए सरकार ने बड़ा बड़ा प्लान, अब हर दिन होगा ये काम। अब अपराध करने वालों की खैर नहीं, खासतौर पर महिलाओं के साथ होने वाले अपराध और महिला सुरक्षा को लेकर सरकार काफी गंभीर है। दूसरी बार यूपी के बागडोर संभालने के बाद मुख्यमंत्री का विशेष फोकस महिला सुरक्षा पर है। शासन स्तर पर इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किया गया। इस आदेश का अनुपालन सुनिश्चित कराने के लिए जिले के पुलिस कप्तान अनुराग आर्य ने विशेष संदेश जारी किया, जिसमें शासन की मंशा के अनुरूप भीड़ वाली जगहों से लेकर महिलाओं की सुरक्षा को लेकर विशेष सक्रियता बरतने को कहा गया है। गोरखपुर में खुलेगा पूर्वोत्तर रेलवे का पहला मल्टी मॉडल कार्गो टर्मिनल, देश भर में कंटेनर्स का होगा ट्रांसपोर्टेशन। रेल और सड़क दोनों मार्ग से देश भर में कंटेनर्स का आसान परिवहन गोरखपुर से भी हो सकेगा। कोई सामग्री कम समय, लागत और मैन पावर में सुरक्षित एक से दूसरे स्थान पर पहुंच सकेंगे। ये सुविधा जल्द ही गोरखपुर जंक्शन से सटे नकहा से मिलनी शुरू हो जाएगी। यहाँ पूर्वोत्तर रेलवे का पहला मल्टी मॉडल कार्गो टर्मिनल खुल रहा है। नकहा से एक दशमलव चार नौ तीन किलोमीटर दूर हिंदुस्तान उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड गोरखपुर को सीधे टर्मिनल से जोड़ दिया गया है। खाद की ढुलाई जल्द ही रेल मार्ग से शुरू होने वाली है।
नहीं होगा यूपी के श्रमिकों का पलायन, वाराणसी में बोले कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर। यूपी के कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर का काशी आगमन पर काशीवासियों ने जमकर स्वागत किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि यूपी का कोई श्रमिक पलायन के लिए मजबूर नहीं होगा। गरीबों का जीवन स्तर सुधारा जाएगा, इसके लिए हर संभव प्रयास किए जाएंगे। हर हाथ को काम देना सरकार की प्राथमिकता है। श्रमिकों के जीवन स्तर में जैसा भी सुधार हो और उन्हें शानदार जीवन जीने का अवसर मिल सके, इसके लिए हम कटिबद्ध व संकल्पित हैं। मोटे तोंद वाले पुलिसकर्मियों पर नकेल कसने की तैयारी, इन पांच पैरामीटर्स को पूरा करना है जरूरी। uttar pradesh में पुलिसकर्मियों का चयन अब नए तरीके से होगा। अक्सर अपने थुल-थुल और निकली हुई तोंद वाले पुलिसकर्मियों को देखा होगा। ऐसे पुलिस वालों पर प्रयागराज के एसएसपी अजय कुमार के सख्त कदम उठ गए हैं। नए नियम के मुताबिक अब हर पंद्रह दिन पर पांच पैरामीटर्स पर खरे उतरने वाले पंद्रह पुलिसकर्मियों को एसएसपी खुद पुरस्कृत करेंगे। पुलिस वालों की निकलती तोंद उनके लिए परेशानी का सबब बन चुकी है। पुलिस वालों को अपनी फिटनेस पर ज्यादा ध्यान देना होगा। प्रयागराज के एसएसपी अजय कुमार ने बताया कि अधिकांश पुलिसकर्मी अपनी वर्दी और स्वास्थ्य के प्रति लापरवाह हैं। इससे न केवल उनके व्यक्तित्व और आत्मविश्वास के प्रति नकारात्मक धारणा बनती है, बल्कि आम जनमानस में भी प्रतिकूल संदेश जारी होता है। तीन हजार शिक्षकों के स्थायीकरण का प्रस्ताव लटका, चुनाव से पहले निदेशालय से शासन को भेजी थी रिपोर्ट। सहायता प्राप्त महाविद्यालयों के स्ववित्त पोषित पाठ्यक्रमों में पढ़ा रहे लगभग तीन हजार शिक्षकों को स्थायी करने का प्रस्ताव शासन के विचाराधीन है। शासन के निर्देश पर उच्च शिक्षा निदेशालय ने चुनाव से पहले ही अपनी रिपोर्ट भेज दी थी। इससे पहले भेजी गई रिपोर्ट को शासन ने अस्पष्ट और अपूर्ण बता दिया। शासन स्तर पर हुई कई बैठकों के बाद विनियमितीकरण की यह कवायद शुरू हो गई। अनुदानित महाविद्यालय विश्वविद्यालय स्ववित्त पोषित अनुमोदित शिक्षक संघ के सत्ताईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस के पत्र पर शासन ने उच्च शिक्षा निदेशालय से बिंदुवार रिपोर्ट मांगी थी। मरीजों को बाहर से दवाएं लिखने वाले डॉक्टर्स पर होगी कार्रवाई। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने एनआईसी भवन में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से टीकाकरण की समीक्षा की। निर्देश दिए कि अस्पतालों में उपलब्ध अल्ट्रासाउंड, एक्सरे और जांच से संबंधित अन्य सभी उपकरणों को पूरी तरह से क्रियाशील रखें। चिकित्सालयों के प्रवेश स्थल पर व्हील चेयर व स्ट्रेचर पर्याप्त मात्रा में रखें। चिकित्सक और स्वास्थ्यकर्मी मरीजों से अच्छा व्यवहार करें। रोगियों को बाहर की दवाएं लिखने वाले चिकित्सकों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाए। akhilesh yadav ने समझाया महंगाई का गणित, कहा दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति लीटर हो जाएगा पेट्रोल। समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh yadav ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि अगला चुनाव आने तक प्रति लीटर पेट्रोल की कीमत दो सौ पचहत्तर रुपये हो जाएगी। साथ ही उन्होंने इस आंकड़े को लेकर पूरा गणित भी समझाया। खास बात यह है कि शनिवार को बीते बारह दिनों में दसवीं बार ईंधन की कीमतों में इजाफा दर्ज किया गया है। उन्होंने ट्वीट किया कि जनता कह रही है कि अस्सी पैसे प्रतिदिन या लगभग चौबीस रुपए महीने के हिसाब से पेट्रोल के दाम यूं ही बढ़ते रहे तो अगले जो चुनाव नवंबर दिसंबर में होंगे, इस बीच सात महीने में दाम लगभग एक सौ पचहत्तर रुपए बढ़ जाएंगे।
नवरात्र में मीट की दुकानें बंद कराने को लेकर महापौर ने वापस लिया अपना आदेश, अब कही ये बात। दिल्ली से सटे गाजियाबाद शहर में शनिवार 2 April से अगले नौ दिनों तक बंद मीट की सभी दुकानें बंद कराने को लेकर गाजियाबाद नगर निगम की ओर से दिए गए आदेश को अब वापस ले लिया गया है। जानकारी के अनुसार चैत्र नवरात्र को देखते हुए गाजियाबाद की महापौर आशा शर्मा की ओर से शहर में मीट मांस की सभी दुकानों को अगले नौ दिनों तक बंद रखने का आदेश दिया गया था। महापौर ने इस संबंध में नगर स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मिथिलेश कुमार सिंह को पत्र भेजकर आदेश पर अमल करने और सभी मंदिरों की साफ सफाई के निर्देश दिए थे। महापौर आशा शर्मा ने शनिवार को जारी एक प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार नगर स्वास्थ्य अधिकारी को शनिवार को भेजे गए दूसरे पत्र में कहा कि गाजियाबाद शहर में मीट मांस की दुकानों को बंद कराने के आदेश को संशोधित किया गया है। अब uttar pradesh शासन की ओर से जारी होने वाले दिशा निर्देशों का ही पालन सुनिश्चित किया जाए। भाजपाई होंगे शिवपाल यादव, प्रसपा अध्यक्ष ने दिए बड़े संकेत, pm modi और सीएम yogi को ट्विटर पर किया फॉलो। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav से नाराज चल रहे चाचा शिवपाल सिंह यादव एक बार फिर से यूपी की राजनीति में बड़ा उलटफेर करने की तैयारी में है। शिवपाल सिंह यादव ने सपा विधायक दल की बैठक में न बुलाए जाने से नाराज चल रहे हैं। पिछले दिनों शिवपाल यादव ने मुख्यमंत्री आवास पर जाकर सीएम yogi से मुलाकात की तो सियासी गलियारों में प्रसपा अध्यक्ष के भाजपा में शामिल होने की चर्चाएं शुरू हो गईं। हालांकि शिवपाल सिंह यादव ने भी बड़े बदलाव की बात कही थी। सुकन्या समृद्धि योजना जैसी छोटी बचत पर ऊंचा ब्याज तीन माह और मिलेगा, लेकिन पीएफ पर ब्याज चालीस साल के निचले स्तर पर। सार्वजनिक भविष्य निधि, किसान विकास पत्र, राष्ट्रीय बचत पत्र और डाकघर की आरडी समेत अन्य छोटी बचत योजनाओं पर मौजूदा ब्याज दरें तीस जून तक लागू रहेंगी। वित्त मंत्रालय ने गुरुवार को छोटी बचत योजनाओं की दरें जून तिमाही तक स्थिर रखने का फैसला किया है। छोटी बचत की योजनाओं में सुकन्या समृद्धि योजना भी है, जो सिर्फ बेटियों के लिए है। इस पर मौजूदा ब्याज दर सात दशमलव छह फीसदी है। दस साल से कम उम्र की बेटियों के लिए सुकन्या खाता खोला जा सकता है। पोस्ट ऑफिस ने शुरू की नई सेवा, आप घर बैठे पीपीएफ, आरडी, सुकन्या समृद्धि में करें निवेश। नया वित्त वर्ष शुरू हो गया है। ऐसे में अगर आप टैक्स बचत के लिए पीपीएफ, आरडी या सुकन्या समृद्धि में निवेश करना चाहते हैं तो ये काम घर बैठे कर सकते हैं। ये सुविधा पोस्ट ऑफिस के डोर स्टेप बैंकिंग से उठा सकते हैं। पोस्ट ऑफिस की सेवा देश भर के हर जिले, कस्बे और गांव नागरिकों के लिए उपलब्ध है। आईपीपीबी के अनुसार डोर स्टेप बैंकिंग के जरिए आप बैंक खाता, फंड ट्रांसफर, नकद जमा निकासी बिलों का भुगतान, जीवन बीमा की खरीद, स्मॉल सेविंग में निवेश आदि जैसे काम कर सकते हैं। हालांकि डोर स्टेप बैंकिंग सेवा के लिए आपको बीस रुपए का शुल्क देना होगा। कर्मचारी पेंशनर्स के लिए बड़ी खबर, पुरानी पेंशन योजना को लेकर आई बड़ी अपडेट, एनपीएस पर सरकार की नीति। देश भर में एक बार फिर से नई पेंशन स्कीम और पुरानी पेंशन स्कीम को लेकर विवाद बढ़ गया है, जिसके बाद सरकार नई पेंशन स्कीम को और अधिक प्रभावशाली बनाने की तैयारी में जुट गई। वहीं अभी हालांकि एसबीआई रिपोर्ट में ऐसे तथ्य खुलकर सामने आए हैं, जिसके बाद कर्मचारियों को बड़ा झटका लग सकता है। दरअसल माना जा रहा है कि पुरानी पेंशन योजना की मांग कर रहे कर्मचारियों को एक बार फिर से निराश होना पड़ सकता है। कुछ विपक्षी नियंत्रित राज्यों ने अपने कर्मचारियों के लिए पुरानी परिभाषित लाभ पेंशन योजना को फिर से शुरू करने और सुधार उन्मुख अंशदायी राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली को छोड़ने की योजना की घोषणा के साथ केंद्र सरकार एनपीएस में पूरे सरकारी योगदान को वार्षिक करने का एक विकल्प या सुझाव दे सकती है।
कस्टम हायरिंग सेंटर बैंक से मिलेगा 40 परसेंट सब्सिडी पर 25 लाख का लोन। छोटे एवं सीमांत कृषकों को आधुनिक कृषि यंत्र से खेती करने का फ़ायदा मिले, इसके लिए केंद्र और राज्य सरकार अधिक से अधिक मात्रा में कस्टम हायरिंग सेंटर खोल रही है। इस सेंटर के लिए बैंक से 25 लाख रुपए तक का आसान लोन प्राप्त होता है। इस पर 40 परसेंट तक की सब्सिडी सरकार के द्वारा दी जाती है। प्रदेश में किसानों की संख्या एक करोड़ सात लाख है। इनमें से सड़सठ परसेंट ऐसे किसान हैं जिनके पास दो हेक्टेयर से भी कम ज़मीन है। इन किसानों पर सरकार का फोकस है। कल से शुरू हुई गोरखपुर से अयोध्या मेला स्पेशल ट्रेन 11 April तक कर सकेंगे यात्रा। गोरखपुर से अयोध्या जाने वाले यात्रियों की सुविधा के लिए रेलवे प्रशासन ने 2 से 11 April तक गोरखपुर से अयोध्या कैंट के बीच शून्य पाँच शून्य छह नौ बटे शून्य पाँच शून्य सात शून्य नंबर की एक जोड़ी अनारक्षित पैसेंजर ट्रेन मेला स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय लिया। कल सुबह सात बजे ट्रेन अयोध्या के लिए रवाना हुई। शनिवार को अयोध्या पैसेंजर स्पेशल सुबह सात बजे गोरखपुर से अयोध्या के लिए रवाना हो गई। मुख्य जनसंपर्क अधिकारी पंकज कुमार सिंह के अनुसार ये स्पेशल ट्रेन छोटे बड़े सभी स्टेशन पर रुकते हुए चलेंगी। शून्य पाँच शून्य छह नौ नंबर की गोरखपुर अयोध्या कैंट अनारक्षित मेला स्पेशल गोरखपुर से सुबह सात बजे प्रस्थान कर दोपहर बाद एक बजकर पचास मिनट पर अयोध्या कैंट पहुंचेगी। देश की पहली ग्रीन कैंटीन में कॉलेज के छात्र खाएँगे खाना, जल्द खुलेंगे ग्रीन रेस्तरा। देश की पहली ग्रीन कैंटीन राष्ट्रीय शर्करा संस्थान में बनकर तैयार है। कैंटीन में मौजूद सभी बर्तन और सामग्रियाँ पूरी तरह से बायोडिग्रेडेबल हैं। कैंटीन में प्रयुक्त हो रही प्लेट से लेकर चम्मच और गिलास तक सभी गन्ने की खोई से तैयार की गई हैं। संस्थान का उद्देश्य पर्यावरण के प्रति जागरूकता और बायोडिग्रेडेबल क्रॉकरी को बढ़ावा देना है। वाहनों का रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल हुआ महँगा, वाहन मालिकों को देनी होगी आठ गुना ज़्यादा फ़ीस। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की ओर से जारी नए नियमों के मुताबिक April शुरू से भारत में पंद्रह वर्ष पुराने वाहनों का रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल महँगा हो गया। रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल की फ़ीस आठ गुना महँगी हो गई है। इसके मुताबिक पहली तारीख से पंद्रह वर्ष से ज़्यादा पुराने वाहनों का रजिस्ट्रेशन वर्तमान दर से आठ गुना महँगा हो गया। इसके अनुसार अब आपको पंद्रह वर्ष पुराने फोर व्हीलर के रजिस्ट्रेशन को रिन्यू कराने के लिए पाँच हज़ार की कीमत का भुगतान करना होगा। दिल्ली पहुँचे पुतिन के दूत ने दिया संकेत, क्वाड से दिक्कत नहीं पर आरआईसी दूर कर देगा भारत चीन टेंशन। रूस ukraine युद्ध के बीच दिल्ली में दुनिया भर के प्रमुख देशों की बड़ी बड़ी हस्तियों का जमावड़ा लग रहा है। रूस के विदेश मंत्री सरगेई लावरोव भी भारत और यहाँ अपने समकक्ष एस जयशंकर से मुलाकात की। उनके दौरे की विशेष बात यह रही कि हाल के दिनों में भारत यात्रा पर आए प्रमुख विदेशी मेहमानों में वो अकेले शख्स थे जिनसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी मिले। लावरोव ने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का संदेश प्रधानमंत्री मोदी तक पहुँचाया। बाद में उन्होंने ये भी संकेत दिया कि भारत और चीन के बीच स्थिति एक हद से ज़्यादा खराब नहीं हो, रूस ये सुनिश्चित करने के प्रयास में हमेशा रहेगा। राजस्थान ने मुंबई को तेईस रन से हराया, पोलार्ड की स्लो बैटिंग एमआई पर पड़ी भारी।
आईपीएल 2022 के नवे लीग मुकाबला मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच हुआ। इस मैच में मुंबई ने टॉस जीतकर फील्डिंग करने का फैसला किया। पहली पारी में राजस्थान ने आठ विकेट पर एक सौ तिरानवे रन बनाए और एमआई को एक सौ चौरानवे रन का लक्ष्य दिया। इसके जवाब में मुंबई टीम ने आठ विकेट पर 170 रन बनाए। ये रोहित की टीम की लगातार दूसरी हार है। वहीं राजस्थान ने लगातार दूसरी जीत दर्ज की। अब टीम अंक तालिका में पहले स्थान पर पहुंच गई है। मुंबई दो हार के बाद नवे नंबर पर है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।